यह है मेरी EV कार और इसे चार्ज करने के लिए यह EV Chargers Servo Tech 7KW AC और 14KW Hybrid Chargers इन्हें यूज कैसे करते हैं? चलिए जानते हैं दोनों से चार्ज करने का प्रोसीजर सिमिलर है सबसे पहले गन कनेक्ट करें उसके बाद चार्जर को RFID Enable Card या फिर Mobile App से Authorize करके यूज करना शुरू कर सकते हैं RFID को इस Reader पर Tap करके Authorize करें फिर इस Green Button को प्रेस करते ही चार्जर चार्जिंग शुरू कर देगा चार्जिंग रोकने के लिए RFID Card को फिर से Tap करें और Green Button दबाएं और चार्जिंग बन Simple उसी थरह ServoTech EV Charging आप से भी आप अपना Electric Vehicle चार्ज कर सकते हैं Gun Connect करने के बाद आपको आप से QR Code स्कैन करना है Wallet में minimum 25 रुपे का balance होना चाहिए और आपकी EV Charging शुरू बन करने के लिए आप पर Red Button को Tap करें हाँ, ध्यान रखिए Wallet में चार्ज खतम होते ही चार्जिंग अपने आप बंद हो जाएगी इसमें आपको कितनी percentage तक बैटरी चार्ज करनी है कितनी देर तक चार्ज करनी है काफी कुछ कस्टमाइज कर सकते हैं Connectivity के लिए सभी Chargers 4G Card, LAN और Wi-Fi Enabled हैं Grid से supply cut हो जाने पे सभी Chargers में बिलिंग के लिए 15 मिनिट्स बैटरी बैक अप है तो EV चलाएं, Environment और पैसे दोनों बचाएं ऐसे ही EV और Solar related वीडियोज देखने के लिए ServoTech से जुड़े रहे